नमस्कार। सारी दुनिया की निगाहें इस वक्त America की तरफ हैं, जहां पर चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो रही है। देखना ये होगा कि कौन जीतता है, Donald Trump या Joe Biden. और हमारे आने वाले सालों के रिश्ते जो America के साथ हैं वो भी काफ़ी हद तक इस बात पर निर्भर करेंगे। जफ्फी और पप्पी की डेमोक्रेसी में जगह नहीं होती है यूँ तो, और जफ्फी और पप्पी किसी भी जगह पर जो कूटनीति होती है, जो डिप्लोमेसी होती है, उसका पर्याय नहीं होता है। बावजूद इसके एक इम्प्रेशन है हमारे जहन में कि हमारे रिश्ते बहुत बेहतर हैं जफ्फी और पप्पी वाले हैं America के राष्ट्रपति से, चाहे वो Donald Trump हों या पहले उससे बराक ओबामा रहे हों। दरअसल America के राष्ट्रपति को दुनिया का सबसे ताकतवर इंसान माना जाता है, इसलिए सारी दुनिया की निगाहें होती हैं कि कौन बनेगा राष्ट्रपति वहाँ पर। अब America में जो यूनियन ऑफ स्टेट्स है, वैसे तो संविधान में हमें भी यूनियन ऑफ स्टेट्स कहा गया है, लेकिन America में इसे बहुत गंभीरता से लेते हैं। वहाँ हर स्टेट का, करीब हर स्टेट का अपना संविधान है, अपना झंडा है, ठीक है। और जो America का संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, US कॉन्स्टिट्यूशन, उसके साथ उनकी मतलब पूरी कमिटमेंट है कि हम जो देश का, पूरे देश का संविधान है, हम उसके तरफ भी हम एकदम लॉयल हैं, वफादार हैं, और अपनी अपनी स्टेट का अलग अलग संविधान भी है, झंडे भी हैं। अब ये जो फॉर्म ऑफ, ये जो सरकार की ये किस्म है, हमारे यहाँ भी यूनियन ऑफ स्टेट्स है, लेकिन आ, हमारे यहाँ एक तरह से मुमकिन है, जैसा हमने देखा है पिछले कुछ सालों में, कि डेमोक्रेसी को प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की तरह चलाया जा सकता है। बेशक हम डेमोक्रेसी हैं, लेकिन इसको एक प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की तरह चलाया जा सकता है। उधर America ने भी देखा है पिछले चार सालों में कि जो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वहाँ की, उसे डिक्टेटरशिप की तरह भी चलाया जा सकता है। बेशक वहाँ का मीडिया एकदम जीवंत है, वाइब्रेंट है, यहाँ नहीं रहा अब, किसी ज़माने में होता था, अब नहीं रहा। बहरहाल Joe Biden जो हैं, उनका कहना है it's time to stand up, take back our democracy. वक्त आ गया कि हम खड़े हो जाएं, अपने आप को असर्ट करें और अपनी जो लोकशाही है, जो खो गई है, डेमोक्रेसी खो गई है, उसे हम वापस लें, अपने हाथों में लें। ये Philadelphia में कहा Joe Biden ने। In two days we can put an end to a presidency that has divided the nation. सिर्फ दो दिन के अंदर अंदर हम एक ऐसे राष्ट्रपति का जो काल है उसको ख़त्म कर सकते हैं, उसकी टर्म को ख़त्म कर सकते हैं जिसने पूरे देश को बांट के रख दिया है। बहुत ही फेमिलियर, सुने सुनाए शब्द लगते हैं ये। It's time to stand up, take back our democracy, we can do this, हम ये कर सकते हैं। We are better than this, we are so much better, हम बहुत बेहतर हैं। हम जितना आज अपने आप को समझ रहे हैं या आज जो हैं, हम उससे बेहतर हैं, कहीं काफ़ी बेहतर हैं। तो अब देखना ये होगा कि आने वाले चुनाव में क्या होता है, दरअसल जो तीन जो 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 ऑब्जर्वर्स हैं वो एक इस बात से थोड़ा वो परेशान है कि शुरुआती जब मतगणना शुरू होगी, काउंटिंग शुरू होगी, तो जो ईवीएम्स हैं या जो जो जैसे जैसे नतीजे आएंगे, शुरू में तो Donald Trump के फेवर में वो जा सकते हैं, लेकिन बाद में जैसे पोस्टल बैलेट आते जाएंगे, जैसे जैसे पोस्टल बैलेट्स आते जाएंगे, तस्वीर बदल सकती है। 21 जनवरी 2021 को नए राष्ट्रपति की शपथ होनी है कैपिटल हिल पे, और सुप्रीम कोर्ट में जो जज अभी बनी हैं वो Trump के फेवर में कहा जाता है कि उनकी जो पार्टी की विचारधारा है उसके फेवर वाली है। और पिछली दफ़े जब जॉर्ज डब्ल्यू बुश के चुनाव हुए थे उसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो रोल अदा किया था वो भी लोगों को याद है। लिहाजा इस दफ़े के चुनाव को लेकर काफ़ी सारी अप्रीहेंशंस हैं, काफ़ी सारे सोचा जा रहा है। और एक और चिंता की बात जो सामने आ गई है कि चुनाव से ठीक पहले गन्स जो होती हैं, हथियार, असला, उसकी बिक्री बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। मतलब हिस्टोरिक, एकदम ऐतिहासिक स्तर पर पहुंच गई है। Donald Trump पहले भी कह चुके हैं कि मतलब बात हो सकती है, हिंसा की बातें भी हो सकती हैं, या बहुत लोग चिंता जता चुके हैं कि जो भी चुनाव के नतीजे आएँ उसके बाद ट्रांसफ़र ऑफ पावर, जो सत्ता का हस्तांतरण है, वो शांतिपूर्वक होगा या नहीं होगा। छोटे जो हथियार होते हैं, small arms analytics and forecasting एक है स्टडी, उसने दिखाया है कि दस लाख अस्सी हज़ार फायर आर्म्स, चाहे वो पिस्टल हों, रिवॉल्वर्स हों, शॉटगन्स हों, दस लाख अस्सी हज़ार फायर आर्म्स जो थे वो ख़रीदे गए सिर्फ सितंबर के महीने में ही, सितंबर के महीने में ही। ये छियासठ परसेंट एकदम जंप है, बढ़ोतरी है पिछले साल का अगर मुकाबला करें तो। तो सबकी निगाहें America की तरफ हैं इस वक्त, देखते हैं किस तरह के नतीजे आते हैं, क्या वहाँ डेमोक्रेसी बहाल होती है जैसे कि Joe Biden ने कहा है कि नहीं है, क्या जो देश का बंटवारा हो गया है, जैसे बांट दिया पूरे देश को, समाज को, हुँ? क्या वापस America अपने रास्ते पर आ पाएगा? और हमारे लिए इसमें बहुत बड़ा सबक होगा कि डेमोक्रेसी को डेमोक्रेसी ही रहना चाहिए, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं बनना चाहिए डेमोक्रेसी के नाम पर। मेरे एक सहयोगी रहे हैं, उन्हें कोरोना हो गया, बारह दिन अस्पताल में रहे, तेरह दिन से घर पर हैं, अभी तक ठीक नहीं हुए हैं। माने कोरोना से तो इलाज करवा लिया कोरोना का तो, लेकिन जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स है कोरोना के वो ज़्यादा ख़तरनाक हैं। उनको सांस लेने में दिक्कत होती है, सीने में दर्द है, और उनकी शुगर एकदम 600 तक चली गई, उनका जो ऑक्सीजन लेवल था वो 48 तक आ गया नीचे, जबकि कहते हैं कि 100 से लेकर और तिरानवे तक होना चाहिए, इसके दरमियान रहना चाहिए।
और आज भी वो ठीक तरह से बोल भी नहीं पाते। हकीकत यह है कि कोरोना ख़त्म नहीं हुआ है और अभी तो कोरोना की multiple peaks होनी है। मतलब एक होता ना अपनी ऊंचाई पर पहुंच जाए और फिर नीचे आना शुरू हो जाता है, तो कोरोना के साथ ऐसा नहीं है कि पूरे देश में या पूरी दुनिया में एक दफ़े ऊंचाई पर पहुंच गया अब नीचे आना शुरू हो गया, नहीं। Multiple peaks, कई तरह के जगह जगह पर मतलब ये ऊंचा जाएगा, कहीं पर नीचा जाएगा। और ये कहना है Dr Randeep Guleria, Dr Gagandeep Kang और Dr Chandrakant Lahariya, ये इनकी एक किताब आई है, आने वाली है, जिसका नाम है till we win India's fight against COVID nineteen pandemic. इसमें ये कहा जा रहा है कि उनसे जब पूछा गया कि एक सवाल यह है कि मतलब हमारे देश में पीक सबसे ज़्यादा केसेस कब होंगे ताकि उसके बाद फिर नीचे आने शुरू हों, तो उनका ये कहना है, तीनों लेखकों का जो डॉक्टर्स हैं, इनका ये कहना है कि उम्मीद करिए कि मतलब आप ये आशंका है, पूरी पूरी आशंका है, उम्मीद तो नहीं कहूँगा मैं, आ, कि जगह जगह काफ़ी सारे पीक्स होंगे। ये कहते हैं, मैं कोट कर रहा हूँ, however it can not be said how many and when. ये नहीं कहा जा सकता कि कितनी पीक होंगी और कब होंगी, लेकिन होंगी ज़रूर। Whether those were peak or not and how many peaks happened, that can be answered only at the end of the pandemic. जब ये महामारी ख़त्म होगी तभी कहा, कुछ कहा जा सकता है निश्चित रूप से कि कितनी जगह पर ऊपर गया था, फिर नीचे आया और जगहों पर कहाँ कहाँ ऊपर गया। फिर उन्होंने एक उदाहरण भी दिया। देखिए, हम सबको याद है जब केरल में ये कोरोना फैलना शुरू हुआ था तो पूरी दुनिया में केरल की तारीफ़ हुई थी कि उन्होंने किस तरह से सिस्टमेटिकली एक सिस्टम बना लिया था और कोरोना पर काबू पा लिया था। जो हकीकत है कि मतलब आप एयरपोर्ट से उतरे या गाड़ी से उतरे, आपके साथ एक हेल्थ वर्कर भी होगा और आपको ट्रैक भी किया जाएगा काफ़ी दिन, हुँ? लेकिन ये जो वाहवाही थी केरल की वो थोड़े दिनों की रही है। वहाँ पर एक और वेव आ गई, सेकेंड वेव आ गई कोरोना की। आ, मैं आपको बताऊँ, सत्रह जुलाई को ये हुआ था कि जब केरल सरकार ने माना कि जो कम्युनिटी ट्रांसमिशन है कोरोना का, वो कोस्टल जो इलाके हैं पुंथुरा और पुलुविला इन तिरुवनंतपुरम के, वहाँ पर सेकेंड वेव आ गई है। तो इनका भी यही कहना है डॉक्टर्स का कि सेकेंड वेव अभी पूरी दुनिया में भी छा रही है। यूरोप तो ख़तरा महसूस कर रहा है, यूरोप के सामने एक ऐसी तस्वीर है कि और ज़्यादा लॉकडाउन हो सकते हैं क्योंकि अभी तक काबू नहीं पाया गया है। तो ले देकर ये घंटे घड़ियाल थाली वाली ये सब फिजूल की बातें थी। महाभारत युद्ध अठारह दिन में और कोरोना पर विजय इक्कीस दिन में, कुछ नहीं हुआ। ले देकर सिर्फ एहतियात, पुरानी कहावत है, prevention is better than cure. हमारे सामने और कोई चारा नहीं है सिवाय इसके कि हम हाथ धोते रहें, हम काढ़ा, हर्बल टी या ग्रीन टी पीते रहें, हम मास्क लगाए रखें और सोशल डिस्टेंसिंग करें, और कोई चारा नहीं है, कोई दवा भी नहीं बनी है।
ट्रायल्स चल रहे हैं। तो जितनी सावधानी बरती जाए उतना ही अच्छा है, ख़ासकर उन लोगों द्वारा जो इसके शिकार हो सकते हैं। हम देख रहे हैं जगह जगह जब लोग बिल्कुल परवाह नहीं कर रहे सोशल डिस्टेंसिंग की, मास्क यहाँ लगा कर चलते हैं, यहाँ लगा कर चलते हैं या यहाँ लटका हुआ है, किस लिए भाई? आपको यहाँ तक मास्क पहनना है और काढ़ा, हर्बल टी, ग्रीन टी पी सकते हैं, पीजिए जितनी पी सकते हैं, हाथ धोते रहिए और फासला बना कर रखिए। हम उम्मीद करते हैं ये जो बीमारी हमारे देश में आई है, पूरी दुनिया में आई है, इससे हमें जल्दी निजात मिलेगी। मेरे बहुत से दोस्त हैं, वेल विशर्स हैं, खैरख्वाह हैं, जो अमूमन मुझसे पूछते हैं कि आप हमेशा क्यों आलोचना करते रहते हो सरकार की। मेरा सिर्फ यही जवाब होता है कि जहाँ पर पूरा विपक्ष छिन्न भिन्न हो, तार तार हो चुका हो, उसकी अपनी आवाज़ ना हो, जहाँ पर मीडिया सरकारी और दरबारी हो चुका हो, जहाँ सरकार जवाबदेह ही ना हो, ना पार्लियामेंट के प्रति ना किसी मीडिया के प्रति, तो वहाँ पर इक्का दुक्का आवाज़ें अगर हैं तो उठनी चाहिए। और मुझे तो जनाब मुनीर नियाज़ी हैं, एक शायर हैं, उनका एक को शेर याद आता है, पूरी कविता ही हूँ तो, कि कुछ शहर के लोग भी ज़ालिम थे, कुछ हमें मरने का शौक़ भी था। पंजाबी में लिखी उन्होंने, कुछ शहर दे लोग, कुछ शहर दे लोग भी ज़ालिम सन, कुछ सानू मरन दा शौक़ भी सी। बहरहाल अब जैसे हैं वैसे हैं। तो रोज़ की तरह आज के शो का समापन एक कविता से, कुंवर बेचैन की कविता है। वो कहते हैं, पाँव के संग संग जहाँ पत्थर चले ठोकर चले, पाँव के संग संग जहाँ पत्थर चले ठोकर चले, हम उन्हीं कुछ रास्तों के बीच से होकर चले। पाँव के संग संग जहाँ पत्थर चले ठोकर चले, हम उन्हीं कुछ रास्तों के बीच से होकर चले। ख्वाब से कह दो, ख्वाब से कह दो ना अब वो नींद में सोकर चले, नींद से बाहर चले और हाथ मुंह धोकर चले। मतलब ख्वाब नींद से बाहर चले और हाथ मुंह धोकर चले। आंसुओं को पीते पीते चल जहां में इस तरह, आंसुओं को पीते पीते चल जहां में इस तरह, हंस हंसा कर जैसे सर्कस में कोई जोकर चले। ढूंढने से भी कभी वो मिल ना पाएगा हमें, ढूंढने से भी कभी वो मिल ना पाएगा हमें, जो सफ़र हम जिंदगी की राह में खोकर चले। मन के अंदर जो कंटीले वन हैं खुद जल जाएंगे, मन के अंदर जो कंटीले वन हैं खुद जल जाएंगे, आग के कुछ बीज हैं जो दिल में हम बोकर चले।
आग के कुछ बीज हैं जो दिल में हम बोकर चले, मंजिलें उनसे बहुत ही दूर रहती हैं कुंवर। कुंवर बेचैन कवि का नाम। मंजिलें उनसे बहुत ही दूर रहती हैं कुंवर, राह पर जो लोग डर डर कर चले, रो कर चले। मंजिलें उनसे बहुत ही दूर रहती हैं कुंवर, राह पर जो लोग डर डर कर चले, रो कर चले, पाँव के संग संग जहां पत्थर चले ठोकर चले, हम उन्हीं कुछ रास्तों के बीच से होकर चले। नमस्कार।
अब खबरें पाइए सबसे पहले हमारे मोबाइल न्यूज एप्लीकेशन पर। Android या iOS प्लेटफॉर्म पर जाइए, HW News Network को सर्च कीजिए, डाउनलोड कीजिए और अपनी सुविधानुसार भाषा का चयन कीजिए। खबरों की भीड़ में अपने काम की खबर पाते रहिए।